नए साझेदार का प्रवेश। आज का हमारा टॉपिक अवितरित लाभ हानियों का लेखांकन।
हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर स्वागत है आपका accounting skills ऑनलाइन क्लासेस में। चिल्ड्रन, लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था नए साझेदार के प्रवेश पर संपत्तियों का पुनर्मूल्यांकन एवं दायित्वों के पुनर्निर्धारण के संबंध में। आज हम नए साझेदार के प्रवेश पर अवितरित लाभ एवं हानियों के लेखांकन समायोजन पर चर्चा करेंगे। जब भी नए साझेदार का प्रवेश होता है उस समय अवितरित लाभ और हानियों को साझेदारों के पूंजी खातों में वितरित कर दिया जाता है। तो अवितरित लाभ हानियों के लेखांकन को समझने से पहले हम अवितरित लाभ क्या होते हैं, अवितरित हानियां क्या होती हैं, ये कहाँ पाए जाते हैं, इनका क्या लेखांकन व्यवहार होता है, उन सब की जानकारी इन सब की जानकारी मैं आपको देता हूं। तो सबसे पहला टॉपिक लेता हूं मैं यहाँ पे, अवितरित लाभ। तो सबसे पहले ये जानना है कि सर अवितरित लाभ क्या होते हैं। देखिए, अवितरित लाभों को कई बार हम क्या कहते हैं, संचित लाभ भी कहते हैं, संचित लाभ भी कहते हैं, संचित लाभ। इंग्लिश में इनको अनडिस्ट्रीब्यूटेड, अवितरित मतलब क्या होता है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड, और अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट कह सकते हैं, या फिर संचित लाभ यानी कि इनको एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स भी कह सकते हैं, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट इंग्लिश में कह सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये अराइज होता है कि सर अवितरित लाभों में किसे शामिल किया जाता है, किस रूप में हमें अवितरित लाभ मिलते हैं। तो याद रखेंगे, अवितरित लाभ या तो लाभ हानि खाते के क्रेडिट शेष के रूप में हो सकते हैं, या किसी भी संचय यानी कि रिजर्व के रूप में हो सकते हैं, या फिर ये अवितरित लाभ किसी fund के रूप में हो सकते हैं। लेकिन याद रखेंगे सभी fund अवितरित या संचित लाभ होते हैं सिवाय एम्प्लॉइज प्रोविडेंट fund की। एम्प्लॉइज प्रोविडेंट fund, इस एम्प्लॉइज प्रोविडेंट fund को छोड़कर सभी fund अवितरित लाभ होते हैं।
अब एम्प्लॉय प्रोविडेंट fund जो होता है ये फर्म के लिए एक दायित्व होता है, बाकी सभी fund हैं वो अवितरित या संचित लाभ होंगे। तो संचित लाभों के उदाहरण क्या हैं sir? Profit and loss account का क्रेडिट शेष होगा, resrve होगा और fund होगा। इसके अलावा हम ये समझे कि कहाँ पाए जाते हैं, इनको कहाँ मिलते हैं। तो ये जितने भी अवितरित लाभ होते हैं, इन्हें अवितरित जितने भी लाभ हैं, अवितरित लाभों को चिट्ठे के यानी बैलेंस शीट, चिट्ठा यानी बैलेंस शीट के दायित्व पक्ष पर दिखाया जाता है, दायित्व पक्ष पर दिखाया जाता है। अब इनका लेखांकन व्यवहार क्या होगा? नए साझेदार के प्रवेश के समय इनका लेखांकन व्यवहार क्या होगा? तो इस लेखांकन व्यवहार की बात करते हैं, लेखांकन व्यवहार। तो ये वो लाभ हैं जिनको पुराने साझेदारों ने कमाया है और पुराने साझेदार इन लाभों में हिस्सा नए साझेदार को देना नहीं चाहेंगे। अतः हम क्या करेंगे, नए साझेदार के प्रवेश पर इन अवितरित लाभों को पुराने साझेदारों में उनके पुराने लाभ विभाजन अनुपात में बांट देते हैं। तो इनका लेखांकन व्यवहार क्या होगा? लेखांकन व्यवहार होगा अवितरित लाभों को, अवितरित लाभों को, अवितरित लाभों को पुराने साझेदारों में उनके पुराने लाभ विभाजन अनुपात में, पुराने साझेदारों में उनके पुराने लाभ विभाजन अनुपात में वितरित कर दिया जाता है, वितरित कर दिया जाता है। ठीक है सर, पुराने साझेदारों में वितरित करेंगे और पुराने साझेदारों में वितरित करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि पुराने साझेदारों के पूंजी खाते में इनको हस्तांतरित कर देंगे। तो अपन ये भी लिख सकते हैं, इसका अर्थ यो भी लिख सकते हैं कि पुराने साझेदारों के, पुराने साझेदारों के पूंजी खाते में, पूंजी खाते में हस्तांतरित कर दिया जाता है, हस्तांतरित कर दिया जाता है, ये भी अपन कह सकते हैं। तो इसका लेखांकन व्यवहार क्या होगा, जब भी नए साझेदार का प्रवेश होगा तो अवितरित लाभ एवं अवितरित हानियों को पुराने साझेदारों में वितरित कर दिया जाता है। अभी हम लाभों की बात कर रहे हैं तो यहाँ अवितरित लाभों को पुराने साझेदारों में वितरित कर देंगे, कौन से अनुपात में, पुराने लाभ विभाजन अनुपात में। अब बात करते हैं कि प्रविष्टि क्या बनेगी, प्रविष्टि देख लेते हैं। तो देखिए इनकी प्रविष्टि आपको तैयार करनी है। देखिए हमने क्या कहा कि हमें लेखांकन व्यवहार करना है अवितरित लाभों का। अब अवितरित लाभ हैं, लाभ का अर्थ इनका शेष क्या हो गया, क्रेडिट शेष हो गया सर। अवितरित लाभ में या तो मिलेगा प्रॉफिट एंड लॉस, या मिलेगा रिजर्व, या मिलेगा fund. तो इन तीनों में से कोई भी एक चीज मिल सकती है। तो जो भी अवितरित लाभ है, ये क्रेडिट बैलेंस है, ये भी लाभ है तो इसका भी क्रेडिट शेष है, ये भी लाभ है तो इसका भी कौन सा शेष है, क्रेडिट शेष है। तो आपको ये बात यह ध्यान होगी कि जब भी आप किसी खाते को बंद करते हो या किसी खाते को हस्तांतरित करते हो तो वो खाता अपने से विपरीत पक्ष में चला जाता है। तो उसी प्रकार यहाँ पे जो संचित लाभ है इनका शेष क्या है, क्रेडिट शेष है, और इनको जब हम हस्तांतरित करेंगे पूंजी खाते में तो ये क्रेडिट से क्या हो जाएंगे, डेबिट हो जाएंगे, तो इनका खाता बंद हो जाएगा। तो sir profit and loss account जो क्रेडिट बैलेंस था उसको हमें अब डेबिट कर देना है। रिजर्व क्रेडिट था तो रिजर्व हो तो रिजर्व को डेबिट करना है, और अगर fund था तो उसे fund को, जो भी संचित लाभ था उस fund को अब डेबिट कर देना है। पहले क्रेडिट था अब डेबिट हुआ तो इनका खाता बंद हो गया। क्या करना है, इनका लेखांकन व्यवहार क्या था सर, इनको पुराने साझेदारों के पूंजी खाते में स्थानांतरित करना है। तो देखिए संचित लाभ को पूंजी में स्थानांतरित कर रहे हैं और लाभों को पूंजी में स्थानांतरित करने से पूंजी की राशि में क्या होती है, वृद्धि होती है। और आपको पता है कि पूंजी का शेष क्रेडिट होता है और वृद्धि होने पर पूंजी खाता फिर से क्रेडिट हो जाता है। तो यहां पे हम क्या करेंगे, ओल्ड पार्टनर कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट किस रेशियो में सर, ओल्ड रेशियो में हो जाएगा। कौन से रेशियो में, ओल्ड रेशियो में हो जाएगा बेटा ये। तो ये इसकी प्रविष्टि हो जाती है। तो ये थे आपके अवितरित लाभों से संबंधित समायोजन। अब हम बात करते हैं अवितरित हानियों की। एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं, अवितरित लाभ या संचित लाभ को इंग्लिश में अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट या एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट कह सकते हैं। अवितरित लाभ किस रूप में पाए जाते हैं सर, ये या तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट बैलेंस के रूप में होंगे, या रिजर्व के रूप में होंगे, या किसी fund के रूप में होंगे।
और इसमें सिर्फ इस फंड को छोड़ दिया जाता है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, ये अपना अवितरित लाभ नहीं होता, ये दायित्व होता है। इसको छोड़कर बाकी सारे फंड होते हैं वो अवितरित या संचित लाभ होते हैं। अवितरित लाभ कहाँ अपन दिखाते हैं इनको? अवितरित लाभों को बैलेंस शीट के दायित्व पक्ष पर दिखाया जाता है और इनका लेखांकन व्यवहार एक नए साझेदार के प्रवेश के समय या फिर कह दें कि फर्म के पुनर्निर्माण के समय। फर्म के पुनर्निर्माण का अर्थ क्या होता है? नए साझेदार का प्रवेश, साझेदारों के बीच लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन होना, किसी साझेदार एक साझेदार की मृत्यु होना या किसी साझेदार का अवकाश ग्रहण करना, ये सभी क्या है? साझेदारी के पुनर्निर्माण या साझेदारी के पुनर्गठन की परिस्थितियां हैं। तो साझेदारी के पुनर्गठन में आपको लेखांकन व्यवहार संचित लाभों का या अवितरित लाभों का यही रखना है कि पुराने अनुपात में वितरित कर देना है साझेदारों में। तो वितरित करना है साझेदारों में तो लाभ थे सर, लाभों को वितरित करना है, और ये लाभ थे मतलब इनका शेष पहले क्या था सर? क्रेडिट था। जब इनको वितरित कर देंगे तो क्रेडिट से क्या हो जाएंगे? डेबिट हो जाएंगे, इनका अकाउंट हो जाएगा क्लोज। तो यहां लिख दिया प्रॉफिट एंड लॉस या रिजर्व फंड अकाउंट डेबिट, तो संचित लाभों का अकाउंट क्लोज हो गया। इसके बाद हमें इसको क्या करना था सर? पूंजी खाते में स्थानांतरित करना था पुराने साझेदारों में। तो देखिए लाभों को पूंजी खाते में स्थानांतरित करने से पूंजी में क्या होगी? वृद्धि होगी। और हम जानते हैं कि पूंजी का शेष क्रेडिट है, पूंजी में वृद्धि होने पर वो फिर क्रेडिट होती है और कमी होने पर डेबिट होती है। तो यहाँ लाभों को पूंजी में स्थानांतरित करने से पूंजी में क्या हो रही है? वृद्धि हो रही है। इस वजह से पूंजी में वृद्धि होने की वजह से हमने पूंजी खाते को क्या कर दिया? क्रेडिट कर दिया। तो प्रविष्टि भी profit and loss reserve fund account debit to old partner capital account. तो ये थी आपके संचित लाभ से संबंधित समायोजन। अब हम बात करते हैं संचित हानियों से संबंधित समायोजन की। संचित हानि या अवितरित हानि। संचित हानियां या अवितरित हानियां, इनको इंग्लिश में संचित हानियों को बोलते हैं, अपन एक्यूमुलेटेड लॉसेस बोलेंगे, एक्यूमुलेटेड लॉसेस, या इनको आप अवितरित हानियां यानी कि अनडिस्ट्रीब्यूटेड लॉसेस भी कह सकते हो। तो हमें यह जानना है सबसे पहले कि सर ये संचित हानियां किस रूप में हमें मिलेंगी, इनकी पहचान करनी सीखनी है। देखिए लाभ हानि खाते के डेबिट शेष के रूप में मिलेंगी सर, या फिर इसके अलावा किसी भी एक डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, deferred revenue expend, D R E means deferred revenue expenditure, या तो कोई डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो सकता है या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का डेबिट शेष हो सकता है। इनको हम क्या कहते हैं? संचित हानियां कहते हैं। तो देखिए डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की दो पहचान बता देता हूं। कोई भी डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा या तो किसी नाम के साथ आपको सस्पेंस वर्ड या फिर किसी भी नाम के साथ एक्सपेंडिचर या एक्सपेंसेस वर्ड मिलेगा। फॉर एग्जांपल इसका एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूं, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर। अब संचित हानियों को दिखाया कहां जाता है? देखिए संचित हानियां हैं, हानियों का शेष कौन सा होता है?
हानियों का शेष कौन सा होता है सर? हानियों का तो डेबिट शेष होता है, तो इन्हें इनके खाते को तो हमने बंद किया नहीं है, और जिस चीज जिसके खाते बंद नहीं होते वो सारी चीजें कहाँ आती है? चिट्ठे में आती है। सर इनका डेबिट शेष है तो चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में दिखाया जाता है। तो संचित हानियों को, संचित हानियां चिट्ठे के, चिट्ठे के संपत्ति पक्ष पर दिखाई जाती हैं, चिट्ठे के संपत्ति पक्ष पर दिखाई जाती है। ठीक है सर, ये संचित हानियां संपत्ति पक्ष पर दिखाई जाती है, इतनी बात समझ में आ गई। अब इनका लेखांकन व्यवहार समझते हैं कि नए साझेदार के प्रवेश पर कह दो या फर्म के पुनर्गठन के समय कह दो, लेखांकन व्यवहार पुनर्गठन कहो या नए साझेदार प्रवेश, पुनर्गठन की सभी परिस्थितियों में लेखांकन व्यवहार संचित हानियों का यही होगा। लेखांकन व्यवहार कब की बात कर रहे हैं? पुनर्गठन पर लेखांकन व्यवहार, इनका भी लेखांकन व्यवहार ठीक वही होगा जो संचित लाभों को हुआ था। क्या हुआ था? इन संचित हानियों को, जैसे संचित लाभों को तुमने क्या किया था सर, साझेदारों में पुराने अनुपात में वितरित किया था, तो ठीक उसी प्रकार संचित हानियां भी, संचित हानियां साझेदारों में, कौन से साझेदारों में सर? पुराने साझेदारों में। अब ये पुराने में क्यों? क्योंकि देखिए संचित हानियों का अर्थ है कि ये वो हानियां हैं जो नए साझेदार के प्रवेश से पहले हुई थी, तो नया साझेदार हानियों में हिस्सा लेना पसंद नहीं करता है, तो पुराने साझेदार इसे अपने पुराने अनुपात में विभाजित कर लेते हैं। तो संचित हानियां पुराने साझेदारों में पुराने अनुपात में, पुराने अनुपात में वितरित कर दी जाती हैं, वितरित कर दी जाती हैं। अच्छा, वितरित कर दी जाती है, इसका अर्थ क्या हुआ कि जब हानियों को साझेदारों में वितरित करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा कि हानियां कहां जाएगी? साझेदारों में जो भी कुछ वितरण होता है उसकी प्रविष्टि किसके माध्यम से होती है सर? पूंजी खाते के माध्यम से होती है। अर्थात इन हानियों को साझेदारों के पूंजी खाते में स्थानांतरित करना है। तो हम ये कहेंगे कि संचित हानियों को, संचित हानियां साझेदारों के पूंजी खाते में। कौन से साझेदारों के सर? पुराने साझेदारों के, पुराने साझेदारों के पूंजी खातों में हस्तांतरित कर दी जाती है, हस्तांतरित कर दी जाती है। कौन से अनुपात में? तो याद रखेंगे आप, पुराने अनुपात में। ये बात हम पहले क्लियर कर चुके। लेखांकन व्यवहार में संचित हानियां पुराने साझेदारों में पुराने अनुपात में वितरित की जाती हैं। तो इसका अर्थ यह है कि संचित हानियां पुराने साझेदारों में, उनके पुराने साझेदारों पूंजी खाते में पुराने अनुपात में हस्तांतरित होंगी। पूंजी खातों में पुराने अनुपात में हस्तांतरित की जाती है। लिख देता हूं मैं यहाँ पे पुराने अनुपात में, पुराना जो लाभ विभाजन अनुपात है उस पुराने अनुपात में साझेदारों में विभाजित की जाती है। इतनी बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए इनकी प्रविष्टि बनाते हैं। प्रविष्टि क्या बनेगी? प्रविष्टि आप सभी बना सकते हैं, रूल्स आपको पता है, कक्षा ग्यारह में आपने अच्छे से रूल पढ़े हैं और आप सब प्रविष्टि बताएंगे कि सर प्रविष्टि कैसे बनेगी। तो देखिए संचित हानियां है सर, संचित हानियां है तो हानियों का शेष क्या होता है? डेबिट होता है कि क्रेडिट होता है? सर हानियां है तो हानियों का शेष तो डेबिट होता है, क्योंकि अवास्तविक खाते का नियम भी यही कहता है कि सभी खर्चे और हानियों को डेबिट करो। तो इन हानियों का शेष तो डेबिट ही है सर। तो अब हमें क्या करना है? हमें करना है हानियों को पूंजी खाते में हस्तांतरित करना है। तो हानियां पहले से डेबिट है और जब हस्तांतरित होगी तो डेबिट से कौन सी साइड चली जाएंगी? क्रेडिट साइड चली जाएंगी। तो यहां पे हानियों को मैं क्रेडिट में ले, ले आता हूं टू, या तो हानि किस नाम से? प्रॉफिट एंड लॉस के नाम से हो सकती है सर, या फिर डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के नाम से हो सकती है, या फिर वो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर के नाम से हो सकती है। किसी भी नाम से संचित हानि हो, संचित हानि को आपको डेबिट से क्रेडिट कर देना है। अब सर क्या करना है कि पूंजी खाते में आपने हानियों को हस्तांतरित किया, इससे पूंजी क्या हुई? कम हो गई, और पूंजी का आपको पता है कि शेष होता है क्रेडिट, और पूंजी बढ़ने पर फिर क्रेडिट हो जाती है और घटने पर डेबिट हो जाती है, अपने विपरीत पक्ष में चली जाती है। तो हानियों को पूंजी खाते में हस्तांतरित करने से पूंजी क्या हुई? कम हुई, और पूंजी के कम होने से पूंजी खाता डेबिट हो जाता है। तो यहां मैं डेबिट कर देता हूं old partners, old partners capital account debit. तो ये किस रेशियो में होगी सर? ये होगा आपका ओल्ड रेशियो में होगा सर। तो ये प्रविष्टि थी आपकी संचित हानि से संबंधित प्रविष्टि। तो अभी तक हमने आज जो पढ़ा संचित लाभ और संचित हानियों के लेखांकन व्यवहार और लेखांकन प्रविष्टि के बारे में पढ़ा था कि नए साझेदार के प्रवेश पर संचित हानियों और संचित लाभों का क्या लेखांकन व्यवहार होगा और क्या प्रविष्टि होगी। और यहाँ पे जो हमने संचित लाभ और संचित हानियों के लेखांकन व्यवहार को पढ़ा है, वही लेखांकन व्यवहार इससे अगले चैप्टर में भी तुम्हें पढ़ना है। मतलब इस चैप्टर में और अगले चैप्टर में दोनों में संचित हानियों का लेखांकन व्यवहार सेम है। पीछे आपने कल जो पुनर्मूल्यांकन खाता पढ़ा था वो भी आपका अगले चैप्टर में एज it is same आने वाला है। तो दोनों टॉपिक को अच्छे से इस तरह से तैयार करें कि वो एक चैप्टर में नहीं, दो चैप्टर में हमें एक साथ पढ़ना है। अब देखिए, ये जो संचित हानि और संचित लाभ को हमने पढ़ा था, इनमें दो प्रकार के विशेष संचय के बारे में आपसे मैं बात करूंगा। तो विशेष प्रकार के दो संचय होते हैं, एक होता है कर्मचारी क्षतिपूर्ति संचय और दूसरा होता है विनियोग उच्चावचन संचय। तो पहला मैं बात कर रहा हूं आपका विशेष जो संचय है उस पे विशेष संचय पे तो हम बात करेंगे इनके लेखांकन व्यवहार, इनके जो बनाने के उद्देश्य हैं वो विशेष उद्देश्य हैं। तो पहला है workman compensation, compensation resrve, या तो इनको रिजर्व कहा जा सकता है या फिर इनको रिजर्व की जगह fund भी कहा जा सकता है। और हिंदी में इनको क्या बोलते हैं? हिंदी में कहते हैं कर्मचारी, कर्मचारी क्षतिपूर्ति, क्षतिपूर्ति संचय कह दो या कोष कह दो, एक ही बात होगी। तो सबसे पहली बात यह होती है कि सर ये कर्मचारी क्षतिपूर्ति संचय क्या होता है, इसे क्यों बनाया जाता है। अगर हम ये जान लें कि ये संचय क्या होता है और इसे क्यों बनाया जाता है तो हम अच्छे से समझ पाएंगे कि लेखांकन व्यवहार इसका क्या होगा और हमें नए साझेदार प्रवेश पर इसका करना क्या है, प्रविष्टि क्या बनानी है। तो इस संचय को इसलिए बनाया जाता है कि अगर किसी कर्मचारी की दुर्घटना से किसी प्रकार की शारीरिक हानि हो जाती है, किसी अप्रत्याशित घटना के कारण या दुर्घटना के कारण कोई कर्मचारी को क्षति पहुंचती है, तो उस क्षति की पूर्ति करने के लिए हमें कर्मचारी क्षतिपूर्ति संचय बनाए, बनाना होता है। तो अगर किसी कर्मचारी को क्षति होती है तो उसकी पूर्ति इस संचय में से की जाएगी, न कि व्यवसाय के परिचालन लाभों से की जाएगी। तो देखिएगा, इसके संबंध में कुछ परिस्थितियां मैं आपके सामने रखूंगा कि यहां पे पहली परिस्थिति है कि अगर कर्मचारी क्षतिपूर्ति संचय के संबंध में कोई दायित्व उत्पन्न ही ना हुआ हो। दायित्व उत्पन्न तब होगा जब किसी कर्मचारी को क्षति होगी, यानी कि कोई एक्सीडेंटल केस होगा, कोई अप्रत्याशित घटना होगी कर्मचारी के साथ, तब उसे क्षतिपूर्ति देनी होगी। और अगर किसी कर्मचारी के साथ कोई अप्रत्याशित घटना हुई नहीं है तो हमें उसे क्षतिपूर्ति देनी नहीं है। तो मान लिया जाए कि जब नए साझेदार का प्रवेश हो रहा था उस समय कर्मचारी क्षतिपूर्ति संचय को हमने चिट्ठे में दिखा रखा है। कहां दिखाया होगा कर्मचारी क्षतिपूर्ति संचय? सर ये तो संचय नाम लिखा है, इसका मतलब कहां होगा? ये चिट्ठे के दायित्व पक्ष पर जरूर होगा, क्योंकि संचय सारे अवितरित लाभ होते हैं। अब बताया था मैंने आपको अवितरित लाभों में कि रिजर्व और fund के नाम से, यानी संचय और कोष के नाम से हमें अवितरित लाभ मिलते हैं। तो ये अवितरित लाभ बैलेंस शीट के लायबिलिटीज साइड में जरूर दिखाया होगा। तो सर ये workman compensation reserve balance sheet के लायबिलिटी साइड में होगा, और अगर कोई दायित्व उत्पन्न होगा तो अपन वो दायित्व की पूर्ति इस रिजर्व से करेंगे। मान लिया जाए कि इस संबंध में कोई दायित्व उत्पन्न न हुआ हो, कर्मचारी क्षतिपूर्ति के संबंध में, क्षतिपूर्ति के संबंध में कोई दायित्व उत्पन्न ना हुआ हो। अगर कर्मचारी क्षतिपूर्ति के संबंध में कोई दायित्व उत्पन्न नहीं हुआ है तो इसका अर्थ ये होगा, देखिए वर्कमैन कंपनसेशन जो रिजर्व है, workman compensation reserve है, इसे हम क्या मान लेंगे? workman compensation reserve को, रिजर्व को संचित लाभ मान लिया जाता है। workman कंपनसेशन रिजर्व को संचित लाभ मान लिया जाता है, संचित लाभ मान लिया जाता है, मान लिया जाता है। और आपको पता है कि अगर ये संचित लाभ है, संचित लाभों की प्रविष्टि क्या होती थी? अभी आपने थोड़ी देर पहले पढ़ी थी कि संचित लाभों के लिए लाभों को हम क्रेडिट से डेबिट कर देते हैं और पुराने साझेदार पूंजी खातों को हम क्या करते हैं, क्रेडिट कर देते हैं। संचित लाभ मान लिया जाएगा तो इसकी प्रविष्टि क्या होगी सर? इसकी एंट्री बन जाएगी workman compensation reserve account debit to old partners capital account, old partners capital account. ये प्रविष्टि करेंगे। ये प्रविष्टि कौन से रेशियो में होगी सर? ये ओल्ड रेशियो में एंट्री होगी। संचित लाभों की जो प्रविष्टि करते वैसे ही करेंगे। देखिए रिजर्व नाम है तो बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में मतलब इनका क्रेडिट शेष है, जब इनको हस्तांतरित करेंगे तो क्रेडिट से डेबिट हो जाएंगे। तो जो संचित लाभों का accounting ट्रीटमेंट होना था वो सेम accounting ट्रीटमेंट होगा, उसी तरह इसकी प्रविष्टि बनाई जाएगी। नंबर एक कंडीशन होगी सर ये। नंबर दो कंडीशन कि यदि कर्मचारी क्षतिपूर्ति के संबंध में दायित्व उत्पन्न होता है, यदि कर्मचारी क्षतिपूर्ति के संबंध में दायित्व उत्पन्न हुआ हो, या तो दायित्व उत्पन्न हुआ हो या कर्म संबंध में दायित्व दिया हुआ हो, यह भी कह सकते हैं दिया हुआ हो। तो अगर कर्मचारी क्षतिपूर्ति के संबंध में दायित्व दिया हुआ है तो सबसे पहले यह देखना पड़ेगा कि क्षतिपूर्ति के लिए जो संचय हमने बनाया है वो कम है, ज्यादा है या बराबर है, किससे, दायित्व की राशि से। तो हमें क्या करना पड़ेगा, कर्मचारी क्षतिपूर्ति संचय और कर्मचारी क्षतिपूर्ति के संबंध में जो दायित्व है उन दोनों को कंपेयर करना पड़ेगा। तो दायित्व हो तो मैं यहां पे एक कंडीशन बना रहा हूं कि जब workman compensation resrve है, ध्यान रखिएगा डब्ल्यू सी आर मतलब workman compensation resrve है, को हमें कंपेयर करना है liabilities for liability for workman compensation के साथ। डब्ल्यू सी मींस क्या है यहाँ पे, workman compensation. Workman compensation reserve को हमें कंपेयर करना है लायबिलिटी फॉर workman कंपनसेशन के साथ। तो हमने देखा कि सर बैलेंस शीट के दायित्व पक्ष पर डब्ल्यू सी आर दिखा रखा है, मान लिया हंड्रेड रुपीज, और फिर हमें पता चला कि लायबिलिटीज भी कितनी है, हंड्रेड रुपीज, तो दोनों हो गई इक्वल। तो इस whenever they are equal, जब दोनों इक्वल होते हैं, डब्ल्यू सी आर जो बैलेंस शीट के दायित्व पक्ष पर हो और लायबिलिटी फॉर workman कंपनसेशन आपको सूचना में दी रहेगी, ये दोनों जब समान होते हैं तो इस परिस्थिति में आप क्या करते हो कि डब्ल्यू सी आर को आपको दायित्व में हस्तांतरित कर देना है। डब्ल्यू सी आर से ये दायित्व जो ये इस रिजर्व से पूर्ति कर देंगे, दायित्व की पूर्ति रिजर्व करेंगे, क्योंकि हमने ये जो रिजर्व बनाया है इसीलिए तो बनाया था कि दायित्व की पूर्ति कर सकें। तो इस दायित्व की पूर्ति इस रिजर्व से करेंगे तो प्रविष्टि क्या होगी, देखिए रिजर्व की पूर्ति, रिजर्व से अपन दायित्वों की पूर्ति कर रहे हैं, तो रिजर्व पहले क्या था सर, क्रेडिट था, और अब क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। तो एंट्री भी workman compensation reserve account debit to, एक नई लाइबिलिटीज उत्पन्न हुई। आपको पता है दायित्व का शेष क्या होता है, क्रेडिट शेष होता है। ये आप इलेवेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हो बात कि दायित्व का शेष सर क्रेडिट होता है, और अब दायित्व उत्पन्न हुए तो फिर से क्रेडिट हो जाएंगे, तो हमने क्रेडिट कर दिया तो टू लाइबिलिटीज अकाउंट, यानी दायित्व बढ़ते हैं तो फिर क्रेडिट हो जाते हैं, तो to liability for workman compensation account. यहां पे देखिए मैं एब्रीविएशन लिख रहा हूं, इस तरह एब्रीविएशन एग्जाम में नहीं लिखना, एग्जाम में फुल फॉर्म लिखनी है। तो देखिए workman compensation reserve balance sheet के दायित्व पक्ष में था, इसका अर्थ इस, ये का शेष क्या था, क्रेडिट शेष था। अब हमें क्या करना है, इससे दायित्वों की पूर्ति करनी है, तो इसको क्रेडिट से हम डेबिट कर देंगे तो रिजर्व का खाता बंद हो गया। और यहाँ पे हमें क्या प्रोवाइड करना है, एक नई लायबिलिटी को प्रोवाइड करना है, एक नई लायबिलिटी उत्पन्न होगी और दायित्व का शेष क्रेडिट होता है, दायित्व जब बढ़ते हैं तो दायित्व खाता क्या हो जाता है, क्रेडिट हो जाता है। तो यहाँ पे अपन इसको क्रेडिट कर देंगे। तो प्रविष्टि क्या बनी, workman compensation reserve account debit to liability for workman compensation account. इसी प्रकार अपन यो कहते हैं कि सर हमने दोनों को जब कंपेयर किया, workman compensation resrve को लायबिलिटी फॉर workman compensation के साथ, लायबिलिटी फॉर workman compensation के साथ जब हमने कंपेयर किया तो हमने देखा कि जो बैलेंस शीट के दायित्व पक्ष पर रिजर्व दिखा रखा था workman कंपनसेशन रिजर्व है, वो दायित्वों से ज्यादा है, यानी workman compensation reserve is greater than liability for workman compensation. तो हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहला काम तो वही करना है कि सर दायित्व तो उत्पन्न हुआ है, दायित्व उत्पन्न हुआ तो दायित्वों की पूर्ति तो रिजर्व से होगी होगी, तो हमें यह प्रविष्टि तो करनी पड़ेगी। तो हम क्या करते हैं, workman compensation reserve अकाउंट को डेबिट करते हैं और to liability for workman compensation, दायित्वों की तो पूर्ति हो गई sir, liability for workman compensation account, यहां पे दायित्व तो पूर्ति हो गई। लेकिन हमने क्या देखा था कि सर रिजर्व ज्यादा थे और दायित्व कम थे, तो यहां पे मान लिया कि रिजर्व थे एक सौ दस रुपए के और सर दायित्व थे नब्बे रुपए के, तो यहां पे डेबिट आपने एक सौ दस कर दिया रिजर्व है और नब्बे रुपए से लायबिलिटी को क्रेडिट कर दिया, तो सर अभी अभी आपके रिजर्व में शेष रह गया। तो रिजर्व में जो डिफरेंस अमाउंट का जो शेष रहा, जो अंतर की राशि यहां पे है, दोनों के अंतर की राशि, वो अंतर की राशि आपके लिए क्या होगा, संचित लाभ मान लिया जाएगा। उसे क्या मान लिया जाएगा, संचित लाभ माना जाएगा। और संचित लाभ का क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करते हैं अपन, हमने पढ़ा था संचित लाभों को, अभी पढ़ा था संचित लाभ हानियों में कि संचित लाभों को हम क्या करते हैं, पुराने साझेदारों के पूंजी खातों में पुराने अनुपात में स्थानांतरित कर देते हैं। तो यहां पे जो अंतर की राशि जो यहां बचेगी, बीस रुपए जो अंतर की राशि बची वो पुराने साझेदारों में पुराने अनुपात विभाजित हो जाएगी, to old partners capital account. किस रेशियो में सर, ये ओल्ड रेशियो में स्थानांतरित होगी। तो इस प्रकार आपको प्रविष्टि ये करनी है। तीसरी कंडीशन देखते हैं अपन इसकी, सी। कई बार ऐसा भी तो हो सकता है कि workman compensation reserve जो चिट्ठे के दायित्व पक्ष में दिया हुआ है उसको जब हम कंपेयर करते हैं liability for, liability for workman compensation के साथ, तो रिजर्व की राशि कम हो और लायबिलिटीज की राशि ज्यादा हो, ऐसा भी हो सकता है। तो हम ये बात को जानते हैं कि सर जब दायित्व उत्पन्न हुआ है तो उसे डब्ल्यूसीआर यानी workman कंपनसेशन रिजर्व से पूर्ति तो करना ही करना पड़ेगा। मान लो कि यहां पे तुम्हारा workman कंपनसेशन रिजर्व का जो बैलेंस शीट में दिखा रखा है वैल्यू वो है एक सौ दस रुपए, और जबकि इसके संबंध में दायित्व उत्पन्न हुआ वो हुआ एक सौ बीस रुपए।
तो यहाँ पे दायित्व ज्यादा और रिजर्व अब की बार कम है। अब हमने इस रिजर्व को बनाया तो इसीलिए है कि इन दायित्वों की पूर्ति कर सके, जो वर्कमैन कंपनसेशन से रिलेटेड दायित्व इनकी पूर्ति कर सके। तो हम क्या करते हैं, एक बार पूर्ति करते हैं। तो पूर्ति करने के लिए एंट्री आपको वापस वही एंट्री बनानी है। क्या एंट्री थी? Workman compensation reserve account debit to liability for workman compensation. क्योंकि रिजर्व का शेष क्या था सर? क्रेडिट शेष था, तो ये तो डेबिट हो जाएंगे। तो यहां मैं लिख देता हूं live workman compensation reserve को हमें क्रेडिट से क्या कर देना, डेबिट कर देना, इनका अकाउंट बंद हो जाएगा। कितने रुपए थे सर? 110 रुपए से इनको क्रेडिट कर दो, 110 हो गए। फिर हमें क्या करना है कि यहाँ पे लाइबिलिटी को क्रेडिट कर दे, एक लाइन छोड़ के फिर मैं कर रहा हूं क्योंकि एक बीच में कुछ समझाना आपको। यहाँ पे to liability for workman compensation, क्योंकि लाइबिलिटीज क्या का शेष क्या होता है, क्रेडिट होता है, और जब लाइबिलिटीज उत्पन्न होती है तो उनको अपन क्रेडिट ही करेंगे। Liability for, liability for workman compensation account, ये क्या था, 120 रुपए की लाइबिलिटीज थी। तो यहाँ पे देखिए कि हमने जो दायित्व उत्पन्न हुए थे वो 120 रुपए के थे, जबकि हमारे पास जो रिजर्व थे वो सिर्फ 110 थे। तो 110 रुपए की लाइबिलिटी तो रिजर्व से एडजस्ट हो जाएगी सर, लेकिन जो एक्स्ट्रा 10 रुपए की लाइबिलिटीज अब की बार तो 10 रुपए ज्यादा है, तो वो 10 रुपए की लाइबिलिटीज कहां से चार्ज होगी? तो यहां आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि यहां पे इन दोनों के अंतर की जो राशि आएगी, इन दोनों का जो भी अंतर आएगा वो अंतर की राशि आपको पुनर्मूल्यांकन खाते यानी रीवैल्यूएशन अकाउंट से चार्ज करनी है, रीवैल्यूएशन अकाउंट से चार्ज करनी है। ठीक है, तो आप देखिए रीवैल्यूएशन अकाउंट से अंतर की राशि चार्ज करेंगे तो अंतर की राशि क्या आ रही है, लायबिलिटी फॉर workman कंपनसेशन, दायित्व बच रहे हैं। तो दायित्वों को जब आप रिवैल्यूएशन अकाउंट में दिखाओगे तो कहां दिखाओगे? देखिए रिवैल्यूएशन अकाउंट का आपने रूल क्या पढ़ा था कि सर हमने रिवैल्यूएशन अकाउंट में पढ़ा था तीन चीजें आती हैं इसमें, क्या क्या तीन चीजें आती हैं सर इसमें? तो एसेट, लाइबिलिटीज और प्रोविजंस को दिखाते हैं। और फिर हमने पढ़ा था सिंपल सा rule, minus plus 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 minus minus, ये रूल पढ़ा था। तो हमने देखा था कि सर अगर ये लाइबिलिटी एसेट्स कम हो रही हैं और दायित्व बढ़ रहे हैं तो डेबिट पक्ष में, रिवैल्यूएशन के डेबिट में आते हैं, और अगर एसेट बढ़ रही है और दायित्व कम हो रहे हैं तो रिवैल्यूएशन अकाउंट के क्रेडिट पक्ष में दिखाए जाते हैं। तो यहां देखो क्या हो रहा है कि दायित्व ज्यादा निकल रहे हैं, एक नया दायित्व बन रहा है, दायित्व बढ़ रहे हैं। यहाँ पे रिजर्व था 110 रुपए का, लाइबिलिटी थी 120 रुपए की, तो हमने 110 रुपए तो एडजस्ट कर दिए, बाकी 10 रुपए की लाइबिलिटीज तो अब फर्म के पास 10 रुपए फर्म के दायित्व में शेष रह रहे हैं। तो यहाँ जो फर्म के दायित्व में शेष रहे हैं उसको रिवैल्यूएशन अकाउंट से चार्ज करेंगे। तो हमने देखा है कि लाइबिलिटी जब बढ़ती है तो रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट हो जाता है, तो इसे रिवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट कर देंगे, रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टेन रुपीज से डेबिट हो जाएगा। तो इस प्रकार जो प्रविष्टि बनती है वो बनती है workman compensation reserve account debit, revaluation account debit to liabilities for workman compensation account, ये प्रविष्टि बनती है। देखिए रिवैल्यूएशन अकाउंट के बारे में हमने पिछला वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हुआ है तो रिवैल्यूएशन अकाउंट को बहुत अच्छे तरीके से समझने के लिए आप उस वीडियो को जरूर देखिए, और जब आप उसको देखोगे तो आपको यहाँ पे ये बात बहुत ही ईजिली समझ में आ जाएगी, आप आराम से कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। एक विशेष संचय अगले वीडियो में अपन करेंगे, जिस विशेष संचय का नाम होगा विनियोग उच्चावचन संचय, यानी कि investment fluctuation resrve. Thank you very much.